हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में numerical लेके आए हैं, जो अगला numerical है, ठीक है ना। तो इसके पिछले वीडियो में हम कुछ numerical बताए थे, तो कमेंट आया था कि इसी तरह के और numerical बताइए सर। तो आज हम इस वीडियो में कुछ अलग numerical लेके आए हैं, तो आज इस numerical का हल करेंगे, ठीक है ना। तो आप भी इसी तरह के numerical पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को स-, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है ना। और, अ, कमेंट कीजिए जिस प्रश्न का आपको आंसर चाहिए, जिस numerical का आपको हल चाहिए, आप कमेंट कर सकते हैं, उसी प्रकार के हम वीडियो बनाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए समय गवाए बिना हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें क्या-क्या दिया है। तो प्रश्न पहले पढ़िए ध्यान से, पहले कोई भी numerical बता बनाने से पहले ध्यान- प्रश्न को जो है दो बार तीन बार करके पढ़िए, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्रश्न में दिया है 12 डिग्री प्रिज्म के एक कोण द्वारा, 12 डिग्री प्रिज्म के एक कोण द्वारा उत्पन्न कोणीय वर्ण विक्षेपण ज्ञात करें, ठीक है ना। कोणीय वर्ण विक्षेपण निकालना है यदि लाल तथा बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्रमशः 1.56 तथा 1.68 है, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, जो दिया है उसको पहले लिखेंगे, ठीक है ना। तो इसमें क्या क्या दिया है, दिया है दिया है प्रिज्म का कोण दिया है 12 डिग्री। तो ए का मतलब समझना है यहाँ पर प्रिज्म का कोण, प्रिज्म का कोण का मतलब ए, ठीक है ना। तो इसका मान दिया है 12 डिग्री, इसका मान दिया है 12 डिग्री। और क्या दिया है, और लाल तथा बैंगनी रंग का अपवर्तनांक दिया है। तो लाल रंग का अपवर्तनांक, पहले अपवर्तनांक का मतलब क्या समझना है, म्यू, ठीक ना। अब लाल रंग का, तो लाल के इंग्लिश क्या होता है, रेड, तो यहाँ पर म्यू आर हो जाएगा, ठीक ना। म्यू आर का मतलब समझना है लाल रंग का अपवर्तनांक, red colour of refractive index, ठीक ना, समझना है। तो यहाँ पर लाल रंग का जो अपवर्तनांक दिया है 1.56 दिया है, ठीक ना। और क्या दिया है, और दिया है बैंगनी रंग का अपवर्तनांक, ठीक ना। तो बैंगनी रंग का अपवर्तनांक हो जाएगा म्यू भी, वी का मतलब वायलेट समझना है, violet colour of refractive index, ठीक ना। तो यहाँ पर बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्या हो जाएगा, म्यू भी। तो म्यू भी बराबर दिया 1.68। हमें निकालना क्या है, कोणीय वर्ण विक्षेपण निकालना है, ठीक ना। कोणीय वर्ण विक्षेपण, तो कोणीय वर्ण विक्षेपण मतलब हो गया एंगुलर डिस्पर्सन। तो यहाँ पर लिखेंगे एंगुलर डिस्पर्सन, एंगुलर डिस्पर्सन, ठीक ना। एंगुलर डिस्पर्सन बराबर फॉर्मूला होता है, ठीक ना। तो ये होता है delta V minus delta R, ठीक ना। Delta V minus delta R, delta का मतलब समझना है विचलन, ठीक ना। तो विचलन delta V minus delta R, इसका फॉर्मूला होता है mu V minus mu R into A. ये फार्मूला हम पिछले वीडियो में भी बताए थे, ठीक ना। तो mu V minus mu R into A, तो यहाँ से म्यू वी का मतलब दिया है, म्यू वी का मान कितना दिया one point six eight, one point six eight minus one point five six, mu R का मतलब कितना दिया है one point five six into A का मान भी दिया है बारह डिग्री, तो यहाँ पर हो जाएगा बारह, ठीक ना। तो यहाँ से इसको घटाएंगे तो ये हो जाएगा आठ में से छः जाएगा कितना बचेगा दो, छः में से पाँच जाएगा तो एक बचेगा और एक एक ये हो जाएगा। पहले दशमलव लिखेंगे उसके बाद जीरो, जीरो दशमलव वन टू इंटू ट्वेल्व, ठीक है ना, जीरो दशमलव वन टू गुना बारह। अब इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह गुने बारह कितना होता है एक सौ चौवालीस, ठीक ना। बारह गुने बारह एक सौ चौवालीस हो जाएगा। इसमें दो अंक के बाद दशमलव है तो इसके इसमें भी दो अंक के बाद क्या करेंगे दशमलव दे देंगे, तो वन टू, यहाँ पर एक हो गया दो हो गया, इसके बाद दशमलव। तो एंगुलर डिस्पर्सन का जो मान था वो निकल कर चला गया है। अब चलते हैं अगले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न पर हम आ गए हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक ना। तो अगला प्रश्न चलते हैं। दो प्रश्न में दिया है क्राउन ग्लास, वही उसी प्रश्न की तरह है, ठीक ना। थोड़ा सा इसमें अंतर है, इसमें खाली निकालना है वर्ण विक्षेपण क्षमता निकालना है, उसमें कोणीय वर्ण विक्षेपण निकालना था, इसमें वर्ण विक्षेपण क्षमता निकालना है, ठीक ना। तो प्रश्न है क्राउन ग्लास प्रिज्म का वर्ण विक्षेपण क्षमता ज्ञात करें। यदि लाल तथा बैंगनी रंग का अपवर्तनांक क्राउन ग्लास के लिए क्रमशः 1.52 तथा 1.64 है, तो इसके लिए हम बताए थे कि प्रश्न को दो से तीन बार पढ़ना है, उसके बाद जो दिया है उसको लिखना है। तो प्रश्न तो पढ़ दिए हैं और जो है उसको लिखिए जो दिया है, ठीक ना। तो यहाँ पर दिया है, यहाँ पर क्या क्या दिया है उसको लिखेंगे। तो यहाँ पर अपवर्तनांक दिया है किसका किसका, लाल रंग का तथा बैंगनी रंग का, ठीक ना। तो हम बताए थे लाल रंग के लिए अपवर्तनांक को म्यू से सूचित करते हैं, और लाल रंग के लिए म्यू आर हो जाएगा और बैंगनी रंग के लिए म्यू भी हो जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ पर म्यू आर म्यू आर का मतलब हो गया वन पॉइंट फाइव टू तथा म्यू भी म्यू भी का मतलब हो गया वन पॉइंट सिक्स फोर, ठीक ना। म्यू भी का मतलब वॉयलेट कलर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और म्यू आर का मतलब रेड कलर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो यहाँ पर हमें तो इस तरह ये जो प्रश्न है ना, ये प्रश्न हो सकता है ट्वेल्थ क्लास के लिए पूछ भी सकता है, क्योंकि ये numerical से हमेशा पाँच नंबर के पूछता है। तो यहाँ से हमें निकालना है क्या, तो देखिए निकालना है वर्ण विक्षेपण क्षमता। तो वर्ण विक्षेपण क्षमता का मतलब हो गया डिस्पर्सिव पावर। यहाँ पर लिखेंगे डिस्पर्सिव पावर या वर्ण विक्षेपण क्षमता, तो ये हो जाएगा वर्ण विक्षेपण, वर्ण विक्षेपण क्षमता। तो इसका फार्मूला होता है वर्ण विक्षेपण क्षमता का mu delta V minus delta R बटा डेल्टा, ठीक ना, delta V minus delta R बटा डेल्टा। तो इस, इसका बराबर होता है mu V minus mu V minus mu R बटा म्यू माइनस वन, ठीक ना, म्यू माइनस वन होता है, इस फार्मूला निकलता है, क्योंकि डेल्टा भी का मतलब होता है mu mu minus one into A होता है, ठीक ना, mu V minus one into इसी प्रकार यहाँ से निकल कर ये फार्मूला आया है। तो यहाँ पर देखने की बात है, म्यू भी है, म्यू भी दिया है, म्यू भी दिया है वन पॉइंट सिक्स फोर, ठीक ना, म्यू आर का मतलब भी दिया है, यहाँ पर म्यू आर होगा, म्यू आर का भी मतलब दिया है, लेकिन म्यू का मान नहीं दिया है, ठीक ना, म्यू का मान नहीं दिया है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, म्यू का मान निकालना है। तो इसी तरह से इससे तो क्वेश्चन हल होता है, ठीक ना। पहले जो फार्मूला है उसको लिखेंगे तब पता चलेगा कि कौन दिया है कौन हमें निकालना है, ठीक है ना। तो सब चीज़ दिया है लेकिन म्यू नहीं दिया है, तो म्यू का मान हम निकालेंगे। तो यहाँ से हो जाएगा म्यू बराबर फार्मूला होता है, ठीक है ना, म्यू बराबर होता है mu R plus mu V अब बटा टू होता है, ठीक ना। तो यहाँ से हमें म्यू का मान निकल जाएगा, यहाँ से हो जाएगा म्यू, म्यू आर का मतलब कितना दिया है वन पॉइंट फाइव टू दिया है, ठीक है ना। अब म्यू भी का मतलब दिया वन पॉइंट सिक्स फोर दिया है, अब बटा में टू हो जाएगा। तो इसका जो मान निकल के आएगा वो हो जाएगा वन पॉइंट फाइव एट, ठीक ना। इसका जो हल करेंगे तो कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव एट। तो यहाँ से म्यू का मान हमें निकल कर चल आया है। तो अब हम वर्ण विक्षेपण क्षमता भी निकाल लेंगे। तो वर्ण विक्षेपण क्षमता हो जाएगा, यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिस्पर्सिव पावर। तो यहाँ से लिखेंगे डिस्पर्सिव, डिस्पर्सिव पावर, ठीक ना।
P O W E R, ठीक ना। डिस्पर्सिव पावर बराबर हो जाएगा यहाँ से क्या है, mu V minus mu R बटा म्यू माइनस वन हो जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ से म्यू वी और म्यू आर का मान रखेंगे, ठीक ना। तो यहाँ से म्यू वी का मान कितना है, वन पॉइंट म्यू म्यू वी का मान है वन पॉइंट सिक्स फोर, अब माइनस म्यू आर का मतलब है वन पॉइंट फाइव टू, ठीक ना। अब बटा म्यू का मान हम निकाले हैं वन पॉइंट फाइव एट, अब माइनस वन, ठीक ना, mu one point five eight minus one. अब इसको हल करेंगे, ठीक ना। तो इसको हल करेंगे तो सबसे पहले यहाँ घटाएंगे ऊपर में, तो चार में से दो जाएगा कितना बचेगा दो, छः में से पाँच जाएगा तो एक बचेगा, दशमलव है तो दशमलव, और एक में से एक जगह जीरो बचेगा, ठीक ना। तो ऊपर में हो गया जीरो दशमलव एक दो, अब बटा नीचे में घटाएंगे तो एक में से एक घटेगा तो जीरो हो जाएगा, दशमलव फाइव एट है तो फाइव एट लिखेंगे। यहाँ से दशमलव से दशमलव उड़ गया, कहानी ख़त्म। दो अंक के बाद ऊपर भी दशमलव है, दो अंक के बाद नीचे भी, तो ये तो ख़त्म हो गया। तो इसको जो भाग देंगे बारह बटा बारह भागे अंठावन करेंगे तो इसका जो मान निकल कर आएगा वो हो जाएगा two point zero point two zero six, ठीक है ना, zero point two zero six. तो यहाँ से लिखेंगे अतः, यहाँ से लिखेंगे अतः वर्ण विक्षेपण क्षमता, अतः वर्ण, वर्ण विक्षेपण, वर्ण विक्षेपण क्षमता, ठीक है ना, वर्ण विक्षेपण क्षमता का मान कितना हो गया जीरो दशमलव दो जीरो छः, ठीक ना, इसका जो मान निकल कर चला आया। तो दोस्तों आपको भी इसी तरह के और भी प्रश्न, इसी तरह के और भी प्रश्न आपको हल चाहिए, पढ़ना है, numerical बनाना है, तो आप कमेंट में इसका आंसर आप कमेंट में लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो आज के लिए बस इतना ही, चलते हैं।